राजी मा गुजराती भाशा नो व्याप वधारवा प्रयास सार्वजनीक स्थडो गुजराती भाशा मा लखान फरजियात आठ मनपानी तमाम कचेरियों मा अमली करन कराश रमत गमत युवा निसांस्कृतिक विभाग नौ अठराऊच सार्वजनीक स्थडो पर सुचना जानकारी गुजराती मा लखा फरजियात 21 मी पेबरुआरी मात्रुभाशा दिवस पूर वेज सरकार्नी आजाहराच मनपा मा कया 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 गुजराती परजियाच आपनी जनावी देगे तो सिनेमा गुरू, नाट्य गुरू, शाडा मा लागु परश नियम, कॉलेज, सुपर मार्केट, शॉपिंग मॉल, हॉस्पिटल, होटल, रेस्टरेंट, काफे, बैंक मा सुचनाओ, गुजराती मा लखवी वांचनालाई, बगीचा, सरकारी कंपनी ओपमा पन आ नियम लागु थाश आंगे वधुमाईती मरवेशू, समधाता मयूर पासे थी जी मयूर आज नियनाई लेवामा आवे हो छे, ते आंगे शूप वाचीत करवामा आवी चे काया प्रकानो नियम चे अरे कौने कौने तेनू पादन करवू पडश जी संधिया बिल्कूल खुब महत्वनो नियनाई जे छे बुजरात सरकार्ना रमत्ममत युवा न संस्तूतिक विभाग द्वारा लेवामा आवे हो छे क्रासकरियाने जो वाद करिये तो पेली में 65 रोज आजे छे ते नियम बाहर पाड़वामा आवेलो तो परंतु समयांत रे जे छे ते आजे जे पन चाहर स्तड़ो ये नोटीसो लगावानी वे जुड़ाज दा विभाग ना परिपत्रों वे तो चे नी अंदर इंग्लिस लेंग्वेज ने प्रायोरीटी आपा माहावती ये परंतु हवे जे छे रमाद गमत युवा सांस्कृतिक विभाग द्वारा महत्वन वाजे ठराव छे ते पसार करीदेवा मां आवे लो चे ने तेनी अंदर स्वर्ष्ट गुल्लेक करवा मां आवे लो चे के रामलाल परिक समीती नी जे रचनाते यतिन तेने जे बला मनो करे लियती टे अनुसार गुजराती वासा ने, प्रायोरीटी आपकानी रेषे गुजराती वासा अब जे छे, ते आथsoever अधरी महानग्रों छे, तेनी वेवारिक बासा लेशे तेनी उप्योग करवानों रेषे, जाहर अस्तडों जे छे, तेनी उपर जे नोटी से लंगावानी आसे, तो तो तेनी अंदर अंग्रेजी हिंदी उपरांत घुजराती जे थे फरज़ियात लगावी पर से इतले के राजय सरकार्ना सरकारी जे तमाम खाता हो छे ते ते उपरांत बोड़ निगा मो क्खानगी सरकारी कमपनी हो होटेल, स्कूल, हेन्ने मोल सर्वाजिन्निक जग्या ओछे त्या गुजराती भासानी अंदर जे तमाम सूचना ओछे माहीती छे दिशानी द्रश्चे त्या लखवाना रहेशे जी बिल्कुल कारण के परन्तु जो बीजी वात करिए आ नियम फक्ता आठ मनपाओ विस्तादमा जो लागो पडशे अन्य विस्तादमा नहीं लागो पड़े तो तैनी पाचर नो शुकारण हशे जी विकुल संधिया जे परिपत्र करवा में आवेलों चे तेनी अंदर तमाम सरकारी विबाग ना खाता हो और सामिल करवा में आवेला करवा मा आवेला चेटले के तमाम स्थड़ों ये जेशे राजी सकार अना बाजय दिनियम अंतरगत आवता तमाम जिल्ला कलेक्टर कचेरियों छे तालुका बंचाहित्मी कचेरियों छे त्या पर गुजराती बासा ने महतम उपियोग करवानों आधिकारियों ने रेशे अन अनिवारी अताल गुजरात सरकार ने महापालिकाओ ने मोडी-मोडी समझाई एच ने मने एनो आनन्द छे आम तो 27 वरस्ती शाशन करे जे भारतिय जंता पार्टी गुजरात मा तो एमने पहला कें भान ना पड़ियों बीजी वाद राज्य सरकार नो वईवट संपूर्ण पने गुजराती मा थवो जोई है पन अंग्रेजी लिंक लेंग्वेज तरीके चालू रेवी जोई है पन गुजरात सरकारे भाषा नियामक नी कचेरी खतम करी नाची गुजरात सरकारे गुजराती जे प्रकार नू एना परिपत्रों मा लखे चे एने पहला सुधारवानी जरूर छे करी ओप 10 गुजरात सरकार मात्र सरकार अपना पुजराती मा चल वदार्वारादी जोई है जो उस्तर भारत ना राज्यों हिंदी मा राएकॉड चालती हो इना अगर से गुजरात अंग्रेजी मा श्हाने पाराट convenient करों ये तले आग देव्च कट्रेटी अंघरेटा कर दाज्टतु फुट है तो ये तमाम गुज्राटी भात्षाह ने आकल कर वी जो इए अनुवादों थवाघ अंग्रेजिक नंगरी बने इतली जलांगा धाका जो इसे, जी, जी, हरी में आना थी लागे चे के गुजराती मा फेर पढ़ शे अत्वत गुजराती होचे, तेवो गुजराती प्रतिये सन्मान करता थाशे, कानके हवे आपने मिक्स भाषा बोलता थी, कि हिंदी, इंग्लिश, गुजराती बधू मिक्स बोलिये चे, ए बोल चाल मा आ आपने मिक्स भाषा बोलता होचे, लागे चे के आना थी कोई फेर पढ़वानों नथी मारी द्रस्तिये, कारण के कुवा मा होई तो हवाडा मा आवे, गुजरात सरकार जे प्रकार नी गंदी गुजराती भाषा वापरे चे, एना परिपत्रों नी अंदर, पहला एने एन सुधारवानी जरूर चे, गुजराती ना शिक्षकों ने पहला साचू गुजराती लगता करवानी जरूर चे, गुजराती जे प्रकार नू बनावा मा वे चे, तमने अच्छे सब्सक्राइब गुजराती वांची न थी शकता विज्यार्थियों गुजराती माध्यम्मा बढ़नारा लखी न खी शकता आतो गुजराती नू धनोत-पनोत काड़ी ना क्यों जालो कोई जी तो हवे रही रही ने कदा चा आजे वाद सामे आवी रही चे हवे ना थी केटलो फरक पडशे खबर ना थी हरीवाई अपनो आभार हमारी साथे जोड़ा बदल तो जे री ते हरीवाई नू पन क्या हूँ छे के कौट मा पन गुजराती कौट गुजराती मा चालवी जो ते गुजराती मा थावी जोई जे बौड चे सिनेमा गुरुओ हौए के पची होटल ना ते पन गुजराती मा लखावा जोई भाशा प्रत्येनों सरकार नों आप्रेम जागे ओचे आप आने कई दिते जोई रहाचो खुब स्वागत करूँ छू आ बहुज अगत्तेरी बाबत छे आने एमा ते गुजरात सरकाने खुब-खुब अभिनांदन खासकरी ने सांस्कूलतिक मंतरी हर्श भाई नों अभिनांदन आपूचू के मात्रु भाशा दिवस आपड़ों 21 मी फेबरु अरी ए छे आने त गुजराती नों प्योग वधी वधूकरी शखाए ए करवो जो हूए ए विमारी आशा छे और विननती पन चे पर भागेश याना थी आपने लागे चे के गुजराती भाशा सुधर अथवा तो लोको गुजराती भाशा नों सन्मान करता था शे बिल्कुल बिल्कुल गुजराती मा होई छे आपने एक नानो पान्ना गल्ला वालाने पने एक वियामो हूँ उभो थर्वो छे क्या अपने अंगरी जी मा लखिये तो बहु मुटा के वई ए खरे खरे यू नथी तमें अंगरी जी जानों अंगरी शामे वांधो न थी पॉन तमें आपनी भाश बुलीने अंगरी जी माहत में वदार्वू ये तो आपनी सामस्कूलतिक दरोहन ने बुलवा जेवू छे आने गुजरात सरकार आरी ते प्रोच्छान आपे छे बहुच आवकार दायक छे कानके आवु ठशे तो लोको ने हम थे शे कि आप आटिवाजवा माटे पन आपन आपनी वास आची जे परन्त विश्रशग्यों मानी रहा चे के सरकार पोते पहला सुधर्वानी जरू चे कानके तेमनी जे प्रेस नौट हो ये तो तो तेमना जे डॉक्यमेंट सावता हो ये तेमा जे गुजराती जे होई चे अथो शब्द नी वाद करिये स्पालिंग न अही नीछे एटले सरकार बर सरकार एंकरेज करें पर समाज इच करूंची जे अपने चोक्राओंने अंग्रेजी माध्यम में मुख्ये चे आपणने जैंचे क्या स्टेटस सिंबॉल चे ना आम करीष निच चोक्राओं अश्यरा चे आपने केलावनी ने महत्त्व आप्प पर छेल्ले तो भाषा ए समाज नी माली की चे समाज नू अभूशन चे आने ए समाज ना अभूशन ने वदू चक चक राखू समाज मा भाषा नू वपरास बराबर रे चोखो थाए शुद्ध गुजराती बदा बोले लखे वांचे एउँ जो करी शुद तोज आपने आप मरी साथे जोड़ावा बिदल तो भाषा नू सनमान करवा माटिया एक निर्णे लिवा मा आवे ओचे कॉली सुपर मार्केर शॉपिंग मॉल, होस्पिटल, होटल, रेस्टुरेंट, काफे, बैंक मा सुचना ओ, गुजराती मा लखवी पडशिया निर्णे लिवायो चे र इम्बोत्रा गामनी, सगिरानों तैनाज प्रेमी ए गड़ु कापी नाखियो, आरोपी संज ठाकोनी पूछ पर अचमा खुलासो था हो चे के तैनी प्रेमी कानने मारी नाखवा मांगतो हतो, पोलिसे हत्यानों प्रयास, दुशकर्म, पॉक्सोय एक्ट हेटर्गुनों दा अखल करी तपासाद धरीश, तपासमा सामे आवियो चे के आरोपी औने फरियादी बनने एकज समाधना चे अने बनने वच्चे प्रेम संबंध हतो, परन्तु कोई वातने लईने जगणो थता आरोपी प्रेमी काका बोलावे शे तेओ कहिने सगिराने नदीनी कोतर मा जिया तेनु गड़ू कापी नाखी औने मारी नाखवानू प्रयास कर्यों, गड़ू कपाय बाद सगिरा मरी गए शे तेओ समझी ने आरोपी संजे ठाकोर तियां थी भागी गए अधर मिया नदीमा थी रेती भराता डंपर ना ड्राइवर औने गाम ना सरपंश नू ध् तो जिया यूती ने गड़ाना भागे त्री स्टांका लेवा पड़े आचे, हजु पन तेनी सारवाड चाली रही छे तो मांचा थी मार सेयोगी हर्मेश अपनी साथे जुड़ाया चे, त्यां तेमनी साथे सीधी वाचित करेशों हर्मेश पहली घटना सुरत मा सामे आवी हती है और बीजी आप्रकानी घटना मांसा मा सामे आवी छे सवाल एचे के कई मनस्थिती मा आपने जिवी रहा चे शामाटे आप्रकानी घटनाओ वधी रही चे मंदीर मां गया बाद एक सीम आव ले जी नादीनों पट आववे लो चे तिया अगर ती बने जवानी वधी घटनाओ यूवग जोड़ब मरी जवानी वाद करीति ले आजब करेंग दर्मियां आज बनने प्रेमी प्रेमी करें आचे बनने बचे शारेरिक संबंधों पर जग्या उपर बंदाया थाना त्यार बाद आजे प्रेमी युवक्षे ते आवेश मा आभी गई होतों त्यार बाद तेरी पासे जे कटर होतु ते कटर थी तेनी अत्यानी कोशिस करिये थी समगर बाद दी जो वात करमा तो जे प्रेमी युवक्षे ते आगटना ने अंजाम आपयाबाद त्या थी फरार थी को तो परन्तु लोई-लूहान हालत मा आजे सगिर आती तेने त्या अस्तानिक लोकों था तेने संपर करे होतों तो त्यार बाद तेना काका ने फोन करी और तेने जान करी थी ओर बाद बाद लईने जहरे पोलीस ने पर गतना नी जान थी तेर पोलीसulin आँगे कारे वहाथा दरी गुनों नोदियों और जे आवर पी छे ते आवर पी नी धर पकल करे आजिर युदर टे आभीने फीटी परन्तु जो मानसिक तानी वासकरम आवे तो तमाम प्रकार नीचे घतना हो चे तेमा क्याक निक्याक एक तरफी प्रेम मा पागल हो वानू मानों मावी रहो चे तेलो को सोच्यल मीडिया जवाब दार हो वानू पर मानी रहा चे संध्या खुबट महतों नीबात एपन चे के जारे आप्रकार नी घतना हो पनती हो चे तेरे पोलीस कारेवाई करती हो चे परन्तु समाज मा जे दिकरियों न माता पिता चे तेलो कोई पन आप्रकार नी घतना चे ते घतना हो ती शीक मेड़ा वी जो है कि पोतानी जे दिकरी चे ते दिकरी ने कौनी साथे मित्रता चे कि कौनी साथे तिना संपार चे ते तमाम बाबातों नुद्यान राकू पन एक जरूरी बनियुचे संद्या जे बिल्कुल आपनों आभार अमारी साथे जोड़ावा बदल तुमान सामा पना प्रकानी घटना सामे आवी जे प्रेमिये प्रेमिकानू गळू कापी नाख्यों चे हाल जे प्रेमिका चे यूवती चे ते सार्वार हेठर चे अना सिधा जपने लेजेशो निताम बाणी एक कारिक्रब माच्य नितिया जपने त्रशो बतावेशो With great joy, I invite you to begin your journey to incredible India. Welcome to the stadium called India. With two of the world's top 10 mega cities, aiming to be a $5 trillion economy, aiming for sustainable space endeavours among the fastest growing sporting nations, consuming 1.55 trillion minutes of sports content annually. 1, 2, 3, 4. Where the whole world is one family, where the guest is God. Witness it all. From the stadium called India. Friends, India is scaling new heights in every field, including Olympic sport. Nearly half of India's population, over 600 million, are under 25 years of age. This makes India one of the most crucial and exciting places to nurture and grow the Olympic movement. Inspired by the Olympic Values Education Programme, it is our mission to identify potential talent and guide them to greatness in the world of sport. To coincide with the Olympic Session 2023, we propose to launch a series of elite sports development programmes for the youth across deprived communities. I believe this is only the beginning, and it is time to elevate our partnership with the Olympic movement to greater heights. Yes, it is our aspiration to host the Olympic Games in the future. It is our ambition to inspire every young Indian to embrace the Olympic values of friendship, excellence, and respect. The IOC session in 2023 in India will be a catalyst that will ignite this ambition into action. Today, we propose to host this historic occasion in magical Mumbai, our city of dreams. The city that will rise up to salute the spirit of Olympism. Mumbai, the city of dreams, the land of opportunities. Where every street is a stadium, where every sport is a spectacle, a world of million trees, a world closely connected, a world closely connected, where everything is within reach. From recreational parks, to international healthcare facilities, from UNESCO World Heritage Sites, to globally recognized hotels. The welcoming city where everyone belongs. The spirit of Mumbai, the city that never sleeps. The show never stops. Indomitable. The destination of dreamers and doers. Experience Mumbai. Experience the city of dreams. His Excellency, Mr. Thomas Bach, IOC President, my dear colleagues, I am delighted to be addressing you all today. In recent years, India as a nation has embraced sports and fitness. There is a strong belief that sports can provide fundamental shift in our society. Amongst our first steps in showcasing new India sports capabilities to the world is our proposed hosting of the IOC session in Mumbai in 2023. This is supported by our long-term goal to host the Olympic Games in India. It is a bold objective but one that can surely deliver and we are excited that through sports we can bring the world to India, we are already working with the government and the private sector and I am pleased to report that the stakeholders share a commitment to make the IOC session in Mumbai a truly memorable experience. We are fully committed and all set to host a truly memorable IOC session. I look up to each of my colleagues in the IOC for their full support of our proposal and assure you all an event that will be memorable. On behalf of Indian Olympic Association, I would like to thank you for considering our proposal to host the historic event and look forward to welcoming you all to Mumbai in 2023. I now have the honour of introducing a message from His Excellency Mr. Anurag Thakur, the Sports Minister of India. President Bach, esteemed members of the IOC, Namaste, Hello everyone. The Indian government has a vision of India becoming one of the world's leading sporting nations. Our efforts to fulfil this vision are very well underway with several sports development programmes across the country. We are working with partners like you to introduce opportunities at the grassroot level and nurture our talent with world-class training while providing the necessary ecosystem to allow our athletes to achieve their sporting dreams. Our talent pool is growing with the support of our robust education system and various government initiatives to elevate sport from a part-time passion to a full-time profession. It is my firm belief that the Olympic movement can help accelerate our vibrant nation in the right direction. Hosting the IOC session in 2023 will demonstrate our ambition and elevate the potential of our partnership. Rest assured that the Government of India will do everything in its power to ensure you have a wonderful experience during the session. I truly believe that together we can achieve something very special. So, dear friends, I look forward to having the honour of welcoming you all to Mumbai in 2023. Thank you. Jai Hind. Thank you, Honourable Sports Minister. Dear colleagues, the IOC session in Mumbai will be game-changing and life-transforming for India's future generations. It's now my great pleasure to introduce you to the state-of-the-art venue for the IOC session in 2023. The Jio World Centre. An iconic brand-new complex that mirrors all our values and aspirations. Jio World Centre is one of the most innovative, sustainable and self-contained convention centres in the world. And the largest in India. An ode to our country's rich culture and symbolic of the dreams of new India. Friends, I cannot wait to welcome you all here. An ode to our requiem. deren An ode to our 맞아요. An ode to our now. An ode, कर दो प्रग्वाना, प्रणब कर दो पनादा कर दो दोॉपारा, आए प्रगाना कर दो दोॉपारा दो आखright दिरिक्टर थिरिक्टर था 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 थिरिक्टर थेन्धा It will be a great honour and pleasure to welcome the IOC to the JioWorld Centre in Mumbai, and strengthen the Olympic movement, in India. President Bach dear colleagues thank you for your valuable time today, a special धिर वेज़ेने लिफट हम कर दो किया विजह कोर्पूश्य और लेज़ कोर्पार सिर्म एग इनके वेड़िए करिया. चाहर बेदे भोल्बिश गीजिय चाहर है के अए प्राव नियूटन से अविज प्राव प्रांपynnह झार्ज खरेफ खर्ब मुझन। प्राव प्राव सिर्टांट अवर्ण भी इज ड्यावर्टन क सम्क्राव थे लिसन अनीज परेस्ट विल्बॉबग्स नियूब ऑ्राव for the support being expressed on behalf of the Indian Olympic Committee and to Mr. Abhinav Pintra for leading the Mumbai delegation in such an excellent way through the presentation. Thank you very much to all three of you. I will only have one question after. Who will have to stand under the fountains you produced there so prominently? when we come to Mumbai. But before asking more questions, I give the floor to the Chair of the Evaluation Commission for IOC Sessions, our Vice President, Mr. Siam Yang Eng. Mr. Eng, you have the floor. Thank you, President, dear colleagues, and our dear friends and colleagues from India as well. The candidature process for hosting of the IOC Session in 2023 was started very early in the summer of 2019 in order to find the most suitable city. Mumbai was identified as a potential city. The 2022-23 period also happens to be the 75th anniversary of the Indians' independence. And it would be really a great occasion for the Olympic movement to be at the heart of this wonderful celebration. The Corporate Events and Services Team paid its first visit to Mumbai at the end of August 2019 to evaluate whether hosting a session there would be feasible. The IOC Session Evaluation Commission then visited Mumbai on 21st and 22nd of October 2019. The main objective were to establish the final venue and dates. On 4th March 2020, the IOC EB confirmed that Mumbai was eligible to host the IOC Session in 2023. Due to the worldwide pandemic, the project was then put on hold. In autumn 2021, both the Indian Olympic Association and Mrs. Amani reiterated their commitment to hosting the IOC Session in 2023. As you have heard, the identified venue, the Joe Worcester, is located in the Bandra Kula Complex, which is the new economic and cultural hub of Mumbai. The centre offers all the required services and space needed for the organisation of the session as well as related meetings. Hotels are located very close to the venue. The standard average rate for a double deluxe room in 2023 will be US$350. Renew guarantees on rates and availability will receive in November 2021 to cover the IOC needs and are fully aligned with the market. Following the Evaluation Commission's visit and various discussion and taking into consideration of the financial capabilities of the IOA, it was confirmed that most of the operating costs will be covered by the IOC. It is important to note that India has a high VAT rate... of the IOA is in the current